पैंडमीक के चलते कुछ बाते ऐसी हैं जिनका हमें पिशेश रूप से ध्यान रखना पड़ेगा जैसे कि कहीं बाहर से आने के बाद घर के अंदर जाने के लेकिन किन बातों को ध्यान में रखना है आई इसके उपर विचार करते हैं सबसे पहले कोशिश करें कि घर के दर्वाजे को नैच हुएं दर्वाजे खुलने के लिए किसी को अंदर से बुलाएं फेस मास को सामने की तरफ से ना उतारते हुए कानों के पीछे की तरफ से उतारें और उसे ढखकन वाले कुड़ेदान में ही फैंकें मुम्किन हो तो जूते या चपल को बाहर ही उतारें और उने स्प्रे वाले सैनिटाइजर से बहुत अच्छे से सैनिटाइज करें बहर से लाए हुआ आपका जितना भी समान है उसे घर के किसी एक कोने में रख दे या दर्वाजे के पास ही रखें उसे अंदर न लेके जाएं यदि आपके समान में खाने का समान नहीं है तो सारे समान को जैसे की आपका मुबाइल फोन, घड़ी, बेल्ट या जो भी समाना बजार से ना है उसको अच्छे से सैनिटाइज करें उसके बाद बात्रूम में जाकर अच्छे से नहाएं, गरम पानी से नहाएं और उतारे हुए कपड़ों को तुरंथी धोने में डाल दें नहाने के बाद नवाएक गरम पानी में सेंधा नमक डाल कर अच्छे से गरारे अवश्य करें याद रखे, एन COVID-19 करोना वाइरस का खत्रा अभी भी बरकरार है, जिसके जलते हमें अपनी जीवन शैली में ये कुछ बड़े या कुछ छोटे बदलाव लाने होंगे और हाँ, अपनी रोग प्रतिरोदक शक्ती को बढ़ाने के लिए या उसे बरकरार रखने के लिए अपने आयूश चिकित्सक की सलहां से किसी भी द्रवय का सेवन अवश्य करें सावधान रहें, स्वस्त रहें, सुरक्षित रहें सक्सेस आयूर, आयूर विदर क्लिनिक आपके स्वास्ते की मंदल कामता करता है शुक्रिया